हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं Kirtika, ame gujarati में आपका हार्दिक स्वागत है। आज हम बनाएंगे सैंडविच की ग्रीन चटनी। और आपने मेरे चैनल को अभी तक Subscribe नहीं किया तो उसे Subscribe कीजिए और पास में जो बेल आइकन है उसे भी क्लिक कीजिए ताकि मेरे वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। तो चलिए देखते हैं तरह तरह की रेसिपी देखने के लिए मेरी चैनल ame gujarati को Subscribe कीजिए और मेरे वीडियो को सबसे पहले देखने के लिए पास में जो बेल आइकन है उसे भी क्लिक कीजिए ताकि मेरे वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। सामग्री में चाहिए एक बाउल जितना हरा धनिया। हरे धनिया को हमने दो तीन पानी से अच्छे से वॉश करके लिया है और ऊपर से जो बड़ी डंडी आती है उसे कट करके हमने छोटी डंडी के साथ ही लिया है एक बाउल। और तीन हमने हरी मिर्च को इस बड़े बड़े टुकड़ों में हमें कट करके लिया है। दो चम्मच जितना हमने भुना हुआ मूंगफली लिया है। दो चम्मच हमने नमकीन ली है, येलो कलर की जो सेव आती है वो ली है। छोटा टुकड़ा अदरक का हमने छोटे टुकड़ों में कट करके लिया है। आधा चम्मच पीसी हुई चीनी ली है, आधा नींबू लिया है और नमक स्वाद के अनुसार। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम मिक्सी का जार लेंगे, जो चटनी वाला होता है वो लेंगे। इसमें हम मूंगफली डालेंगे, इसमें अदरक डालेंगे, अब हरी मिर्च डालेंगे, सेव डालेंगे, पीसी हुई चीनी डालेंगे और अब हरे धनिया को हम डालेंगे। अब स्वाद के अनुसार हम नमक डालेंगे। अब लास्ट में हम नींबू का रस डालेंगे। हमने जो आधा नींबू लिया है उसका रस डालेंगे। अब हम इसे थोड़ा सा पीसेंगे, बाद में उसमें हम थोड़ा सा पानी डालेंगे और अच्छे से चटनी के फॉर्म में पीस लेंगे। तो मैं इसी तरह से इसे पीस कर रेडी करती हूँ। आप देख सकते हो कि हमारी चटनी रेडी हो चुकी है। हमने इसे बारीक पीसा है और इसकी थिकनेस भी हमने मीडियम ही रखी है। तो हमारी सैंडविच की ग्रीन चटनी रेडी है। इस चटनी का स्वाद बहुत बढ़िया लगता है। अब हम इसे बाउल में निकालेंगे। रेडी है हमारी सैंडविच की ग्रीन चटनी। इस चटनी का स्वाद बहुत बहुत बढ़िया लगता है। I hope आपको मेरी रेसिपी अच्छी लगी होगी। मेरी रेसिपी आपको अच्छी लगी हो तो उसको लाइक कीजिए, Share कीजिए और प्लीज़ Subscribe करना मत भूलिए। और पास में जो बेल आइकन है उसे भी क्लिक कीजिए ताकि मेरे वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। Bye bye.